नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने YouTube channel Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं जुलाई के अगस्त के मासिक राशिफल के बारे में। मेष राशि के लिए अगस्त का महीना कैसा जाने वाला है, उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि जुलाई का जो मासिक राशिफल था वो आप सभी को काफी पसंद आया। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अगस्त महीने के बारे में, कैसा जाने वाला है अगस्त महीने में मेष राशि के लिए। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं ग्रहों के गोचर की। सबसे पहले कि ग्रहों का गोचर किस प्रकार है अगस्त के महीने में मेष राशि के लिए, और जिन जातकों को ग्रहों के गोचर से कोई लेना देना नहीं है या जिन्हें ग्रहों का गोचर नहीं समझ में आता वो वीडियो को थोड़ा सा आगे फॉरवर्ड करके अपने बारे में सीधा जान सकते हैं। आ, तो दोस्तों ग्रहों के गोचर की अगर बात करें तो अगस्त महीने में सूर्य जो रहे वो सिंह राशि में संक्रमण करेंगे और 10 अगस्त को सिंह राशि में मंगल भी संक्रमण करने के लिए आ चुके होंगे और 3 अगस्त को बुध कर्क राशि में गोचर करेंगे। 26 अगस्त को सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। कौन? बुध। बुध 3 अगस्त को जो है कर्क राशि में रहेंगे और 26 अगस्त को बुध है जो है सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। गुरु यथावत यथावत वृश्चिक राशि में ही भ्रमण करेंगे तथा 4 अगस्त को गुरु जो है वो मार्गी हो जाएंगे। शुक्र जो है 16 अगस्त को सिंह राशि में पहुंच जाएंगे और शनि जो है वो वक्री होकर धनु राशि में ही भ्रमण करेंगे। और राहु और केतु की बात करें दोस्तों तो राहु और केतु भी यथावत मिथुन और धनु राशि में रहेंगे। दोस्तों ग्रहों के इस तरह के गोचर के कारण आपका ये महीना मैं सिर्फ और सिर्फ सामान्य बोलूंगा, बहुत अच्छा इसमें नहीं बोलूंगा। और खासकर इस महीने आपको बैंक के कार्यों में और बैंक में लेन देन के मामले में बहुत ज्यादा यहाँ पर सावधानी रखनी पड़ेगी। हालांकि आप धार्मिक बनेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा धर्म कर्म के कार्यों में रुचि रहेगी, थोड़ा सा बुद्धि जो आपकी होगी वो थोड़ी सी चालाकी वाली हो जाएगी, थोड़ा सा चतुर दिमाग हो जाएगा यहाँ पर आ, और कहीं ना कहीं से कुछ अच्छे समाचार भी आपको यहाँ पर जरूर मिलेंगे। बात करते हैं दोस्तों कि थोड़ा डिटेल में कि आखिर ये महीना पूरा किस हिसाब से जाने वाला है। दोस्तों अगर 1 अगस्त से 10 अगस्त की अगर बात करें दोस्तों तो सूर्य, मंगल, शुक्र और चंद्रमा जो है वो चतुर्थ भाव में होने होंगे और चतुर्थ भाव में होने के कारण आपको आय तो कम होगी और आपके काम बहुत ज्यादा यहाँ पर बढ़ जाएंगे और इस कारण से आपको कहीं ना कहीं समस्याएं भी आरंभ होने लग जाएगी। कहीं ना कहीं देखा जाए दोस्तों तो आपको कागजों कागजी कार्रवाई और कागजों के मामले में थोड़ी सी यहाँ पर सावधानी रखनी पड़ेगी, उसमें समस्याएं जरूर आ सकती है। और अगर 1, 2, 3 अगस्त को आप वीजा के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो थोड़ा सा रुक जाइए, 2-3 दिन बाद आप करिए। 1, 2, 3, 4 को स्पेशली आप छोड़ दीजिए। 4 तारीख के बाद आपका जो समय होगा वो थोड़ा सा यहाँ पर अच्छा होगा, कहीं ना कहीं किसी का सहयोग आपको यहाँ पर प्राप्त होगा और काम आपके यहाँ पर बनने थोड़ा से यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है दोस्तों कि आ, सात, आठ, नौ के बाद आपका कहीं ना कहीं किसी से विवाद हो सकता है तो आप अपने रिश्तेदारों से, अपने पड़ोसियों से थोड़ा सा यहाँ पर बच के रहें। तो एक तारीख से लेकर दस तारीख तक का जो समय है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर अच्छा नहीं है। ग्यारह तारीख से बीस तारीख तक की बात करते हैं दोस्तों, तो राशि स्वामी जो मंगल है वो पंचम का हो जाएगा। इस कारण से यहाँ पर अब आपका शुभ समय स्टार्ट हो चुका है। चंद्रमा जो है वो 12 और 13 को, चंद्रमा ट्वेल्व थर्टीन और 19 20 अगस्त को यहाँ पर आपको परेशानी देगा। इसके अलावा थोड़ी बहुत परेशानी तो आती जाती रहती है, पर एक ग्यारह तारीख से लेकर बीस तारीख तक का जो समय है वो अच्छा है। पर बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण काम हो अगर आपके, या कोई डील अगर आप साइन कर रहे हो या कुछ बड़ा काम आप कर रहे हो तो उसको आप थोड़ा सा टाल दें। दोस्तों इसके अलावा आपको परिवार का सहयोग मिलेगा, आय आपकी बनी रहेगी। तो पहले के 10 दिनों के मुकाबले बीच के 10 दिन थोड़े से ज्यादा अच्छे हैं। अब बात करते हैं आखिरी 10 दिनों की, तो 21 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक का जो महीना है दोस्तों, चंद्रमा के गोचर के कारण कहीं ना कहीं आपको आपको बल मिलेगा, आपको एक एनर्जी मिलेगी, आपको एक पॉजिटिवनेस यहाँ पर मिलेगी और कहीं ना कहीं ये महीना आपका एंड होते होते अच्छा चला जाएगा। कहीं आप नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर नौकरी मिल सकती है और कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर अच्छे काम की जरूर कहीं ना कहीं उम्मीद बड़ी दिखाई देती है। दोस्तों बात करते हैं कि अब आपको क्या-क्या परेशानी आ सकती है, या एक-एक सेगमेंट की बात करते हैं कि हर फील्ड में आपको किस तरह से यहाँ पर सहयोग मिलेगा। तो नौकरी पेशा वाले जो व्यक्ति हैं, जो जातक हैं, जो नौकरी करते हैं, उनके लिए जो मेष राशि वाले हैं जो नौकरी करते हैं, उनके लिए ये जो समय है ये मिला जुला समय रहेगा। मिला जुला समय का मतलब दोस्तों काम का दबाव भी रहेगा और कहीं बाहर आने जाने के चांसेस भी बनेंगे और कहीं ना कहीं जो बनते बनते काम है वो रुक भी जाएंगे। तो कुछ अच्छा कुछ खराब यहां पर आता हुआ आपको दिखाई देगा। मिला जुला समय यहां पर आपके लिए रहेगा। जो लोग व्यापार करते हैं उनके लिए किस प्रकार से रहेगा, तो दोस्तों उनके लिए समय सामान्य है, बिल्कुल ठीक समय है। लाभ के अवसर भी मिलेंगे, दूसरों से सौदे भी हो सकते हैं, बातचीत हो सकती है, पर थोड़ी बहुत समस्याएं बीच बीच में आ सकती है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है। अब दोस्तों जो पारिवारिक माहौल रहेगा वो किस प्रकार से रहेगा, तो दोस्तों पारिवारिक माहौल यहाँ पर सामान्य है। हो सकता है आप किसी के घर पे जाएं या कोई आप रिश्तेदार आपके घर पे आ जाएं तो वहां पर रहेगा। जैसा मैंने ऊपर बताया, थोड़ा सा बस बातचीत में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, नहीं तो कहीं ना कहीं लड़ाई यहाँ पर हो सकती है। सेहत के मामले में दोस्तों बात करें तो सेहत की आ, के लिए ये थोड़ा सा समस्या वाला समय है, थोड़ा सा सावधानी वाला समय है। आपको आंखों की परेशानी यहाँ पर हो सकती है, सिर दर्द आपको यहाँ पर हो सकता है, हाथ पैर आपके यहाँ, स्पेशली हाथ आपके यहाँ से यहाँ पर पेन कर सकते हैं, चेस्ट और चेस्ट के ऊपर का हिस्सा यहाँ पर आपका थोड़ा सा खराब रहने की संभावनाएं हैं।
दाम्पत्य जीवन की दोस्तों अगर बात करें तो दाम्पत्य जीवन में यहाँ पर समय अच्छा है, हल्की तनातनी यहाँ पर हो सकती है, बाकी कुल मिला के समय अच्छा और अनुकूल है। संपत्ति की बात करें दोस्तों, अगर आप कोई नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं, नया मकान खरीदना चाहते हैं, कोई प्लॉट खरीदना चाहते हैं, कोई खेत खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको थोड़ा लाभ मिलेगा और थोड़ी राहत मिलेगी। अगर कोई पुराना सौदा भी अटका हुआ है तो इस समय में होने की संभावना यहाँ पर जरूर हो रही है। दोस्तों अगर आपको फिर भी अच्छा महीना होते हुए, सामान्य महीना होते हुए भी आपके नुकसान हो रहा है या आपको कहीं पर भी लाभ नहीं मिल रहा है, तो आप ऐसा इस महीने क्या करें कि ये महीना आपके लिए अच्छा बन जाए। तो दोस्तों उसके लिए आप शिव मंदिर में जाएं, शिव जी की पूजा करें। सावन का महीना होगा, डेफिनेटली शिव जी आपको मदद करेंगे और कहीं ना कहीं आपको हनुमान जी की भी यहाँ पर पूजा करनी चाहिए, शिव जी की पूजा करनी चाहिए और यहाँ पर आपको हनुमान जी और शिव जी को थोड़े से चावल चढ़ाने चाहिए, जिससे आपको जरूर लाभ होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर फिर भी ये महीना आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है या आ, क्योंकि ये जो मैंने मासिक राशिफल बताया है ये आपकी सभी की राशि पर एक सामान्य स्तर पर प्रभाव डालेगा, तो अगर ये महीना आपको फिर भी सपोर्ट नहीं कर रहा है या आपकी समस्याएं काफी बढ़ी हुई है, आपको उपाय नहीं मिल रहा है या रास्ता नहीं मिल रहा है और बहुत ज्यादा परेशानी आ रही है दोस्तों, तो आप प्लीज मुझसे कॉन्टैक्ट करिए। मैं आ, आप मुझसे कॉल के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए, ट्विटर के जरिए, फेसबुक के जरिए, यूट्यूब के जरिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप सभी की मदद कर सकूं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप अपने मेष राशि वाले दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि उन्हें भी ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट यहाँ पर मिल पाए और वो भी अब अपना महीना थोड़ा अच्छा यहाँ पर बना पाए। धन्यवाद।